नमस्कार दर्शकों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम बुक ऑफ लाइफ में और मैं हूँ आपके साथ अंजू भाटी। आज मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Dr. Kumar Prashant Manav। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, आज बहुत अहम विषय है और हमारे दर्शक भी जानना चाहते हैं कि सफलता प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना चाहिए।
धन्यवाद।
जी सर।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सफलता का मायने क्या है, उसे प्राप्त करने से पहले हमें देखना पड़ेगा कि सफलता के मायने क्या हैं। उसके पैमाने लोगों ने अलग अलग निर्धारित कर रखे हैं। उसमें क्या है कि पहले बात तो ये कि सफलता कहाँ से स्टार्ट होती है। जब बच्चा पैदा होता है, बड़ा होता है, तो वो सफलता के शिखर तक पहुँचने के लिए उसको क्या-क्या चीज़ें अडॉप्ट करनी पड़ती है लाइफ में। एक तो ये है। दूसरा, सफलता की स्केल क्या है, उसको उसको किस तरह निर्धारित करें कि ये आदमी सफल माना जाएगा, उसकी डेफिनेशन क्या है। तो पहले तो मैं आपको उसकी डेफिनेशन बताता हूँ और फिर उसको बताता हूँ कि सफलता कैसे प्राप्त की जा सकती है। सफलता की डेफिनेशन ये है, कोई भी आदमी अपने जीवन में कुछ उद्देश्य, कुछ कर्ज लेके पैदा होता है। एक मैंने पहले भी कई एपिसोड में बताया है कि एक बच्चा जब पैदा होता है उसके चार कर्ज होते हैं। पहला, अपना परिवार और माता-पिता का, दूसरा देश और समाज का, तीसरा मानवता का, और चौथा अपने अगले जन्म को के बैंक बैलेंस का, जिसको प्रारब्ध बोलते हैं। तो अब आपने देखा कि सफलता के चार श्रेणी होती हैं, लेकिन उन श्रेणियों को हमें बराबर बैलेंस बना के चलना पड़ेगा अपनी लाइफ में। पहली श्रेणी है परिवार और माता-पिता, यानी कि सफल व्यक्ति वो है जो अपने परिवार का भरण पोषण और अपने माता-पिता की सेवा, उनकी आज्ञा का पालन ये करता है और दोनों में बैलेंस बना के चलता है, वो व्यक्ति एक जो पार्ट है सफलता का, उसमें वो सफल माना जाता है। दूसरा है देश और समाज के लिए। देश और समाज के लिए हम क्या योगदान देते हैं वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। इसका कोई निश्चित एक पैमाना नहीं है कि कितना आप देश के लिए योगदान और समाज के लिए योगदान देंगे। इसका ये है कि जितना भी अपने आदमी की कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, उसके अकॉर्डिंग हमें देश और समाज के लिए सोचना होगा और कुछ ना कुछ योगदान। मैं तो ये कहता हूं कि चींटी के जितना भी योगदान अगर आप देश और समाज के लिए देते हैं जितना आपकी कैपेसिटी है तो आप उस सफलता की जो द्वितीय श्रेणी है, सेकंड जो उसका स्केल है, उसको आप सफल को सक्सेस प्राप्त कर लेते हैं सेकंड स्टेज को। थर्ड क्या है? थर्ड है मानवता। सबसे बड़ा धर्म मानवता है। मैंने पहले भी कहा है कि ईश्वर ने कोई धर्म नहीं बनाया, उसे कोई जाति पाति नहीं बनाई, केवल उसे इंसान बनाया और इंसानियत ही सबसे बड़ा धर्म है। और इंसान की जाति क्या है कि वो एक अच्छा इंसान बनने का प्रयास करे और बने, ये उसका जाति है। तो यानी कि जो थर्ड हमारा सफलता का की श्रेणी हुई वो हुई मानवता। तो हम मानवता के धर्म को किस तरह अपनाते हैं अपने जीवन में और एक सच्चा इंसान, एक अच्छा इंसान बनने का प्रयास करते हैं, सारे जाति धर्म सबसे ऊपर उठ के। ये जाति और धर्म ये हमारे अपने बनाए हुए हैं, ईश्वर ने कुछ नहीं बनाया। बड़े अफसोस की दुख की बात है कि अपने ही बनाए हुए जाति और धर्म में हम आपस में लड़ते रहते हैं। ये ही सबसे बड़ी गलती हमारी है। तो हम कभी सफल व्यक्ति की श्रेणी में नहीं आ सकते जब तक कि हम मानवता के धर्म को नहीं अपनाएंगे और एक अच्छा इंसान बनने का प्रयास पूरी तरह से अपने अंदर से की भावना से नहीं करेंगे। दिखावे के लिए नहीं, अंदर से आपको प्रयास करना होगा एक अच्छा इंसान बनने के लिए। ये जाति धर्म इनसे ऊपर उठ के तो आप सफलता की जो तीसरी श्रेणी है उसको आप पार कर पाएंगे और उसको आप अचीव कर पाएंगे। उसके बाद फोर्थ इसकी है कि अगला जन्म उसके लिए आप क्या करके जा रहे हैं, कितना आप उसके लिए संपत्ति का को एकत्र कर रहे हैं जो सबसे वैल्यूएबल है। क्यों? क्योंकि आप जितना पैसा कमाते हैं, संपत्ति अर्जित करते हैं, बैंक बैलेंस बनाते हैं, बैंकों में लॉकर्स में जेवर रखते हैं और प्रॉपर्टीज बनाते हैं, लेकिन जब आप जाते हैं, हम जाते हैं तो सब यहीं छोड़ जाते हैं। यानी कि हमारा जो अगला जन्म होना है, क्योंकि जो पैदा हुआ मरना तो है ही एक ना एक दिन। मैं कहता हूं सौ साल तक भी अगर वो जिएगा तो एक दिन तो मरेगा ना। मरने के बाद जो दौलत वो अपने साथ ले जा सकता है वही असली दौलत है। तो आप उस दौलत को कितना कमा पाते हैं अपने जीवन में, क्योंकि ये जीवन हमारा एक खेत है। प्रभु ने, ईश्वर ने हमें एक खेत दिया है ये जीवन के रूप में। इसमें बीज बोना काम हमारा है। बीज है हमारे कर्म, हम उसमें किस तरह के बीज बोते हैं उसी तरह हमारी फसल लगेगी। फसल होती है हमारा भाग्य। क्या हुआ कि खेत जो ईश्वर ने हमें दिया है उसमें अच्छे बीज बोएँगे हमारा अच्छा भाग्य बनेगा, बुरे बीज बोएँगे हमारा बुरा भाग्य बनेगा। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं कि मनुष्य अपने भाग्य का स्वयं निर्माता है। भाग्य कैसे बनता है? उसके सत्कर्मों से, लोगों की दुआओं से, लोगों के आशीर्वाद से, दीन दुखियों की सेवा से, उनके आशीर्वाद से, विकलांगों की सेवा से, उनके आशीर्वाद से। वो दौलत ऐसी है जो हम अपने साथ मरने के बाद भी ले जा सकते हैं। तो उस दौलत को अगर हम इस जीवन में जितना अधिक कमा पाते हैं उतना ही हम सफल से सफलतम व्यक्ति की श्रेणी में आते हैं। मैंने आपको बताया कि सफलता क्या है और किस तरह से हम सफल बन सकते हैं। तो इसके चार मैंने आपको कैटेगरी बनाई बताई कि अपने परिवार और अपने माता-पिता का सामंजस्य बनाना और परिवार को इज्जत से दो वक्त का खाना, जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो हमें उपलब्ध कराना, ये हमारा एक सफल व्यक्ति की श्रेणी का पहला दायित्व है। दूसरा दायित्व तो समाज और देश के लिए हम क्या कर रहे हैं वो भी बहुत ज़रूरी है, जो मैंने बताया। तीसरा मानवता के लिए, क्योंकि मानवता ही सबसे बड़ा धर्म है, उससे बड़ा कोई धर्म नहीं है, उसके लिए हम क्या कर रहे हैं वो। चौथा जो मेन है कि जब हम मर जाएंगे सब कुछ यहीं छोड़ जाएंगे, जो दौलत हमने कमाई है, क्या दौलत हम साथ लेके जाएंगे, वो दौलत हम जितनी ज़्यादा कमा पाएंगे उतना हम सफल से सफलतम व्यक्ति की श्रेणी में।
सर, आपने बहुत अच्छी बात बताई कि सफलता पाने के जो चार स्तंभ हैं वो बहुत ज़रूरी हैं और हमारे दर्शकों को भी पसंद आ रहा होगा। लेकिन हमारे दर्शक, जो युवा दर्शक हैं, वो ये भी जानना चाहते हैं कि सफलता पाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है।
ऐसा है कि जो भी ये चारों मैंने आपको श्रेणी बताई है सफलता की, इसके अंदर जो भी आपको प्रयास करने होंगे उसकी कैटेगरी एक ही है, वो अलग अलग नहीं है। उसमें क्या है, सबसे पहले आपको अपना एम डिसाइड करना है, goal, what is the goal of your life. फिर उस गोल के लिए आपको कड़ा परिश्रम करना है, हार्ड लेबर, पक्का इरादा, सॉलिड कि मुझे ये करना है, अचीव करना है। उसके बाद पैशन, जुनून उस गोल को पाने के लिए।
जब आपकी ये चार चीज़ें कंप्लीट हो जाएँगी, उसके बाद आप उस गोल को अचीव कर पाएँगे। यानी कि गोल की तरफ़ आपको अपनों को पूरा कंसंट्रेट करना है। जिस तरह मैं आपको एक बात बताता हूँ कि जब द्रोणा, द्रोणाचार्य ने, द्रोणाचार्य हुए बहुत बड़े धनुर्विद्या के ज्ञाता थे, जब उन्होंने पाँचों पांडवों को धनुर्विद्या सिखाई तो उन्होंने जब सीख गए, वो पढ़ गए, तो उसके बाद उनकी परीक्षा ली गई। तो एक पेड़ पे मछली टांगी गई और वो मछली घूमने वाली थी और नीचे तेल रखा गया कि नीचे तेल को देख के मछली की आँख को बीनना होता। तो बहुत बड़ा एक बहुत कठिन प्रयास था। तो उन्होंने सबसे पहले युधिष्ठिर को बुलाया। युधिष्ठिर से कहा कि देखो बस, ये ऊपर पेड़ पे मछली टंगी हुई है, आपको इसकी आँख बीननी है इस तेल में देख के। तो आप ये बताओ तेल पे देख के कि आपको मछली की आँख दिखाई दे रही है? बोले हाँ जी। उन्होंने देखा, मुझे सब तेल भी, मुझे मछली की आँख भी दिखाई दे रही है, मुझे आकाश भी दिखाई दे रहा है, पेड़ भी दिखाई दे रहा है और उसकी डालियाँ भी दिखाई दे रही है, सब दिखाई दे रहा है। बोले ठीक है, आप आ जाओ, आपके बस का नहीं है,
सर, सर टाइम हो गया है।
आपके बस का नहीं है। इसी तरह बार, बारी बारी से वो आती रही। पहले आ, आ, उसको बुलाया, नकुल को, सहदेव को, भीम को, सबने ये कहा कि मुझे सबको दिखाई दे रहा है। वो कहा नहीं, कोई ज़रूरत नहीं आपको इसमें इन्वॉल्व होने की, आप नहीं कर सकते। लास्ट में अर्जुन को बुलाया गया। अर्जुन से कहा कि तुम तीर चलाओ। तो अर्जुन से पूछा कि क्या दिखाई दे रहा है? बोले मुझे गुरुजी, मुझे तो केवल मछली की आँख दिखाई दे रही है और कुछ नहीं दिखाई दे रहा। तो वो कहा ठीक है, तीर चला दो। इसका मतलब क्या है? और मछली की आँख बीन गई। इसका मतलब क्या है कि आपका जो लक्ष्य है उस पर ध्यान केंद्रित होना ही आपकी सफलता का सबसे बड़ा मंत्र है।
जी दर्शकों, सर ने बहुत अच्छी बात बताई। तो कहीं ना कहीं सारी बातों का निर्धारित निकल कर एक ही बात आती है कि अपना लक्ष्य निर्धारित करें तो सफलता जरूर हासिल होगी। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, लेकिन समय का अभाव देखते हुए हमें अनुमति चाहिए और दर्शकों आपसे भी अनुमति लेनी होगी। फिलहाल दीजिए अनुमति। नमस्कार।
नमस्कार।